Mustard oil producer association of India का कहना है कि तेल तिलहन पर लागू स्टॉक सीमा को तुरंत प्रभाव से हटाया जाना चाहिए और अगर नहीं हटाया गया तो रबी सीजन के दौरान sarson की बुआई में कमी आने का अंदेशा है। गौरतलब है कि केंद्र सरकार ने खाद्य तेलों की बढ़ती कीमतों को नियंत्रित करने के लिए तेल तिलहन पर स्टॉक सीमा लगा रखी है। मोपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष बाबूलाल डाटा का कहना है कि किसानों को उपज का उचित मूल्य मिले, इसके लिए तेल और तिलहन पर स्टॉक सीमा को हटाया जाना जरूरी है। अभी सोयाबीन और मूंगफली की फसल तैयार खड़ी है। बेहतर बारिश को देखते हुए रबी की बुआई भी जोरदार होने का अनुमान है, लेकिन तिलहनों की कम कीमतें किसानों की चिंता बढ़ा रही हैं। ऐसे में sarson की बुआई प्रभावित हो सकती है। उनका कहना है कि सरकार द्वारा खाने के तेलों में मंदी के प्रयास किए जाने से पिछले दो सप्ताह में sarson सीड में छह सौ रुपये प्रति क्विंटल की गिरावट आ चुकी है। राजस्थान और देश की अन्य मंडियों में पिछले एक महीने में sarson की आवक बढ़ने और विदेशी तेलों में भारी मंदी आने से sarson तेल में करीब तेरह रुपये प्रति किलो की नरमी आई है। वहीं उनका कहना है कि sarson खल प्लांट के भाव भी ढाई सौ रुपये नीचे आ गए हैं। दरअसल देश में अब तक चौहत्तर लाख टन sarson की आवक मंडियों में हो चुकी है और 31 अगस्त तक सतासठ लाख टन sarson की पिराई देखने को मिली थी। त्योहारी मांग के बावजूद देश के बाजारों में खाने के तेलों के दाम टूटने लगे हैं। पिछले दिनों विदेशी बाजारों में भी खाने के तेल की कीमतों में गिरावट आई थी और इसका असर अब तेल की खुदरा कीमतों पर भी दिखना शुरू हो गया है। आपको बता दें कि पिछले माह सरकार ने खाद्य तेल कंपनियों के प्रतिनिधियों के साथ बैठक कर विदेशी तेलों की कीमतों में आई गिरावट का लाभ जनता तक पहुंचाने के निर्देश दिए थे। सरकार की कोशिश है कि खुदरा बाजार में भी खाने के तेलों की कीमतों में गिरावट आए। गौरतलब है कि भारत दुनिया के सबसे ज्यादा पाम oil आयात करने वाला देश है। राजस्थान राजस्थान सहित देश की मंडियों में लगभग ढाई लाख बोरी sarson सीड प्रतिदिन उतर रही है। Bureau report, market times TV.